वेल्कम टॉबर ग्लासिस स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में भी हम अपना पॉइंट इंफ्लेक्शन को स्टार्ट जरेंगे यह टॉपिक हम आरेड दो दिनों से कर रहे हैं तो आपको अभी तक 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 तकरीब में पर सब स्कॉश्चन समझ आया होंगा अगर वह क इतने भी कंसेप्ट ने को समझ आ जाए तो अब टाइम वेस्ट ने करेंगे कोशन पर चलेंगे आपको बोला है फाइंड पॉइंट ऑफ इंफ्लेक्शन और कर्व एक्स इगल टू लॉग वाई का होल क्यों तो यह जो कोशन है यह एक्जाम में जब में काफी बार आया अगर आपको याद होगा कल के लेक्शर में है कल से पहले लेक्शर में हम ऐसे करते थे हमने निकाला दी वैवे डी एक्स फिर हमने निकाला डी टू वाई वाई डी एक्स तू फिर हमने निकाले एक्स के वाई ठीक है फिर हमने निकाला डी थ्री वाई डी एक्स क्यूब कि यह value चीदर डाली और देखा non zero और fine नहीं दाना चाहिए अब ऐसा ही क्यों करते हैं कि जो curve होती थी वो हमारी y की terms में होती थी अब जो मेरा question है जो मैं आज आज आपके सामने लाया हूँ उसमें curve किस की terms में है एक्स की terms में तो अब आपको डी वाइब डी एक्स की प्लेस में टी एक्स में डी नहीं काल नहीं है इतनी चेंज है आई होप आप समझ गये होंगे तो देखो यह question है x is equal to log y का whole cube तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा मैं dy तो क्या आज जाएगा 3 log y whole power 2 अब log की differentiation कितनी आजएगी 1 by y ठीक है अब y की with respect to y कर रहे है तो वो तो 1 ही रहेगी ठीक है अब इसके बाद क्या आ जाएगा dx by dy इधर किया जाएगा 3 log y whole square upon y यह आपके पास dx by dy है अब हम इसको दुबारा से differentiate करेंगे again differentiating with respect to y तो क्या जाएगा आपके पास d2 x by dy2 अब 3 constant बाहर आ गया और जो अंदर है उदर लगा यू बैवी का फॉर्म तो यू बैवी का फॉर्म क्या बोलता है वी का स्केर वी को वैसे log y के whole square के differentiation तो आएगी 2 log y कितनी होती है 1 by y माइनस log y के whole square को वैसे ठीक है और यह जो y है इसकी differentiation कितनी आजाएगी मानना जाएगी अब और simplify करेंगे तो कितना आजाएगा d2 x y dy2 ये y और ये y के answer कितना आजाएगा 3 2 log y माइनस log y का whole square upon y square या या तो इस question में जो आब वो curve दी है वो x is equal to की form में दी है तो आपको del 2 x d2 x by dy2 निकालना है अब इसके बाद वहला step कि आप इसको equal to zero कर दो तो वहीं मैं करने जा रहा हूं point of inflection निकालना एक लिए for point of inflection for point of inflection put करो d2 x by dy2 को equal to zero कि इतना आ गया 3 2 log y sorry minus log y का whole square upon y square is equal to zero अब इसको simplify गरो 3 0 के नीचे चला गया 0 y square 0 के साथ चला गया वो भी 0 तो आया 2 log y minus log y का whole square is equal to zero अब इस equation में क्या कहलेंगे students log y को common ले लो तो क्या बज़ेगा 2 minus log y अगर दो चीजों का product 0 है तो यहां तो first वाला 0 है यहां तो second वाला 0 है तो इसका meaning है यहां तो log y 0 है यहां तो 2 minus log y 0 है अगर log y 0 है तो आपको पता लॉग हड़ा हो तो इदर exponential लगाओ ठेक है तो वाई कितना आ रहा है 1 स्वारी और इसको मैं इसेर क्या कर दूंगा लॉग भाई अब इदर से लॉग हो तो इदर e की उपर 2 लगाओ तो तो आपको पास दो पॉइंट्स है वाई 1 और e की पाउगर 2 अब क्या करोंगे स्टुडेंट्स अब आप इसका ट्रिपल डेरेवेट्टिव निकालों क्या निकालों इसकी एक बार और डिफ्रेंट्सिशन करों तो कितना आजाएगा मैं सबस्क्राइले फंक्शन लिख देता हूं कि डिवाई डिवाई क्या फंक्शन है तो फंक्शन आपका आया हुआ है थ्री के साथ आया है लॉग बाइट और इदर के लिखा हुए हमने टू माइनस ऐसे गबना आसे ड्रेक्ट कर लेते हैं थ्री इंटू टू शिक्स लॉग बाइट तो मैं जिक्स लनवग फिर गठो इन्टू लॉग हई को कितना आज पाम तरी बाइघ का की ये आपका मैं इसकी टुवर दुवारा करना चाहते हो कैसे करें करें जो पाइसे गालों सिर्ण पूरे तो 6 को बैसे लॉग भाइगी वान भाइग माइनस त्री वाइशी टू आया निच्छे बचा क्या लॉग वाइगी फिर अगें ज्या होगी वन भाइग य स्कर्पार इसकी डिफ्रेंसेशन की माइनस अब इसको एज़टी सरकों करते हैं शिक्स लॉग बाइग माइनस थ्री लॉग बाइग और य स्कर्पार्ट की दिफ्रेंसेशन की वो कितनी हा रही है तो अब आप इसको solve करने ही कोशिश करते हो देखो क्या होगा यह जो y square है 6 से multiply हुआ तो y y कट गया तो आगया 6y यह y square आगय भी जाएगा तो minus 6 जैसे y square गया गया तो y और y दुबारा कट गया तो कितना आगया 6y लॉग वह फिर इधर के हैं बार से 2y आया तो 2 x 6 कितना होगा minus 12y log y फिर बार से 2y आया इसके साथ 3 के साथ तो बना 6 और बार से माइनस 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 होगया प्लस तो यह कितना होगया 6y log y का whole skill I hope आप calculation समझ रहे होंगे जब तक आप इस calculation खुद नहीं करोगे तब तक आपको फ्रैक्टिस नहीं होगी अब और सिंप्लिफाइ करेंगे कितना आगया 6y minus 12y log y minus 6y log y कितना होगया minus 18y log y plus 6y log y का whole skill upon y4 यह आपका किसकी वैल्यू आरे है हमारी वैल्यू आरे है d3 x by dy q कि अब हम कैसे बताएंगे जो हमारे points निकले है y is equal to 1 और y is equal to e की power 2 वो point of inflection है तो उसके लिए हमने क्या गरना है इसके अंदर पहले y को 1 डालतो जैसे आपने इसमें y को 1 डाला तो d3 x by dy q y को 1 डाला तो कितना बन क्या 6 minus y को 1 डाला और आपको पता है log 1 0 होता है तो ये 0 बन गया y को बन डाला और आपको पता है log 1 0 होता है तो ये भी कितरा बन गया 0 बन गया और निचे y को 1 डाला ये भी कितरा बन गया 6 into 0 0 और निचे y को बन डाला तो 1 के पावर 4 तो आपके पास आ रहे students 6 answer जो कि not equal to zero है एक्जिस्ट भी करते हैं और आपको पता है अगर टिपल डालने पर not equal to zero आजाए और एक्जिस्ट भी करें तो ऐसी वैल्यू को हम point of inflection बोलते हैं इसका मतलब जो यह वाई is equal to one हो हमारा point of inflection आ गया अब मैं सेम इसी तरीके से वाई is equal to e q power 2 को भी इदर डालूगा अगर आप मैंसी किसी के पास कोई book है जैसे कि मेरे पास आपकी जब मुन्वेस्टी की book है calculus की तो अगर आप इस पर इसका solution देखोगे इस किसी और प्रोसीजर से की है बेसिकल उन्हें साइन को देखा हुआ है मगर दो मैठट है जिसमें मैंने क्यूव किसे किवाया हुए इसमें बस differentiation के दो step की problem है अगर आपको differentiation अच्छे से आती है तो आप कोशन को easily कर जाओगे नहीं तो आपको अगर उस पैत्र से क्रपाऊंगा तो आपको चीज़ें याद रखने पड़ेंगी तो कोशिश किया असान बनाने की तो अब यह कितना आए डी 3x by d by u अब एक πाहः टू डाल दिया कितना है 6발 birthday दू इग दू डाल दिया इधर तो कितना है से कि लौत क्बावर नौरでは कि में डाल दिया में फिर सिक्सिक का लोग का फॉल स्क्पेन और यह भी not equal to 0 और finite आना चाहिए तो इसको अगर हमने जद्धी solve करना है तो गब्रावनी calculation देखे हैं आप side पे पहले log e की power 2 solve कर दो log e की power 2 को लिख सकता हूँ 2 log e और log e हमेशा क्या होता है बने होता है इसलिए log e की power 2 का मतलब 2 है ठीक है तो यह आगा सब्सक्राइब 6e की power 2 – 18e की power 2 log e की power 2 का मीनिंग मेने कहा है पता है तू प्लस 6e की power 2 log e की power 2 का मीनिंग मेने कहा है तू और e पावर 2 का 2 तो यह कितना हो ज़या फोर अब इसको और अगर आप सौल करो तो कितना घर ya 16 इसके अबिया है है ऐब सब के पास इस के रहे मैंने कॉमन ले लिए सब के बास 6 है मैंने वो भी कॉमन ले mechanics सिक्स भी जबें ई स्केर पिह निया ऊंची और निचे फॉर चो मल्टीप्ले करों पर गड़बडबड़ करों इसे दो एटना मनाओट प्लस वगंद पूरिये कफेडिए कभी भी जीरो के सकते हों कीव क्योंकि मैंने आपको बड़ी करनी ने सकता है और यह जीरू तब बनेगा नीक्चे वाला इंफिंटी बनेगा यह इंफिंटी रोना है तो यह नॉट इकॉल टू जीरू है और फाइनाइटली एक्जिस्ट करना है तो इसका मतलर जो मैंने इस कोशन में पॉइंट्स निकाल लें है यह आपके पॉइंट ऑफ इंफ्लेक्शन है तो अब हम क्या करेंगे बैंट एक्ञ इकुल टू फरन तो कोशन में एक्सा वो क्या दिया था खौशन देख में लॉग वाई की होलपाववर थी अंग मैं फाइगी होड़ फावर थी तो इसमें वाई की तेखा बान डाल तो लॉग की होल पावर 3 और लॉग 1 कितना होता है 0 या रख 9 एक पॉइंट लिए आया और दूसरा वेन वाई इस एकल टू एकी पावर 2 एक्स कितना है लॉग भाई की होल पावर 3 और लॉग भाई की जगह भाई आये प arguments ओए ये वाई फॉइंट दूसरा की बनानी कि आई होब आपको कोशन अच्छीजर समझाया होगा जो इस टाइफ की कोशन्स आ ये एक्जाम में काफी बार कुछे जा चुकिए और काफी बार ये आएंगे भी तो आपको इस किस ताहर की कोशिर अच्छे से कर लेने हैं तो students next question हमारे सामने show that the points of inflation यह आपको कर दिए तो इसके जो point on inflation आपने बताना वो इस line के उपलाई कर दे यह एक line है इसके उपलाई कर दे तो क्या करोगा आप as usually जैसे हम इसके point of inflation निकालते हैं वो निकाल लो और उनकी वैल्यूस को इस line में डाल दो अगर satisfy करके तो इस line के उपलाई कर रहे हैं ऐसे question जब university अक्सर फूछ लिया करता है ठेक है तो क्या करेंगे सबसे पहले आपके पास कर रहे है y square is equal to x-a ka whole square into x-b ठीक है आप इससे y निकाल तो अब अब एक्स माइनस अब आपके पास y की 2- सारी है तो क्या करो आप य ले लो पॉजिटिव तो ले लिए वाई मैंने प्लस वागा एक्स माइनस एं इंटू अंडर रूट ऑफ एक्स माइनस अब इसके ओपर मैं अपना पॉइंट और इंफ्लेक्शन कैल्कुलेट करूंगा तो सबसे पहले आप क्या करोगी डी यह दिए च्वाइद एकक डिफॉरांस अबं तो कितना आ को अनदर ऊंद रूट एक्स माइनस अ ओछी कालगे एक्स माइनस तू नायक रिख ऴर 3x minus a minus 2b upon 2 under root of x minus b और यह value किसकी आ लिए है dy by dx की यह value किसकी आ लिए है आपकी dy by dx की I hope आपको इधा तक समझाया हुगा जब आपने एक बार differential करती है तो again उसकी differentiation करेंगी again differentiating with respect to x ठेक है तो कितना आ जाएगा d2y by dx2 अब लगेगा u by v form क्या लगेगा question rule u by v form तो आप एकाम करो 2 को constant को पहले बाहर ले लो और u by v लो नीचे v का square तो under root x minus b का whole square फिर under root x minus b को वैसी इसकी differentiation की with respect to x तो 3 आएगा minus 3 x minus a minus 2b को वैसी ठेक है इसको as it is वैसी रख दिया और differentiation की की root वाले की तो वो आजाएगा 1 by 2 under root of x minus b और फिर root के अंदर इगे वो कितना आगे है फिर 1 आगे है और यह मैंने back to you close करते है ठेक है calculation का ही मसला है आपको थोड़ा अराम से करना है आप देखो root और यह कट गया यह 2 नीचे आगे है तो कितना आगे है 2x minus 2b अगर 2 से आप multiply नहीं करना चाहते हो तो मत करो आप 2 को बाहर भी डख सकते हो ठेक है अब इधर क्या आगे है 3 under root x minus b अभी कितना आगे है minus 3x minus a minus twice b upon 2 under root x minus b students थोड़ा सा और simplify करेंगे तो हम उपर numerator में LCM ले सकते हैं यह दर को इसके denominator 1 है डोनों multiply कर दिया तो कितना आगे है 2 under root x minus b cross multiply किया 3 into 2 6 root root cancel तो कितना आगे है x minus b 1 से multiply किया तो वो same रहेगा और minus से multiply किया तो minus को मैंने ऐसे करते है minus plus और plus और whole में क्या है यह तो आया LCM उपर वाले का whole में क्या है 2 x minus b अब देखो एक बात ज्यान से इस x minus b की पावर 1 by 2 है इसकी पावर कितनी है root है root को 1 by 2 गोलते है और इसकी पावर कितनी है 1 यह 2 नीचे आ गया तो कितना बन गया 4 वैसे root भी नीचे आया तो नीचे x minus b पहले का था root अप्रे साथ लाया 1 by 2 1 by 2 भी है 1 by 2 भी है बेसे जाया सेम्स पावर सार एडिल 1 plus 1 by 2 कितना होता है 3 by 2 खेक है और उपर कितना आ गया 6 x minus 6 b minus 3 x plus a plus 2 b खेक है अब 6 x में से 3 x minus करती है तो 3 x रहेगा minus 6 b plus 2 b कितना आता है minus 4 b और आएगा plus a upon 4 x minus b की whole power 3 by 2 यह आपका double derivative भाया जैसे आप double derivative निकाल दो उसके बाद हमने क्या करना है हमने इस point of inflection निकालने के लिए इस double derivative हो क्या करना है equal to 0 put करना है for point of inflection आपको क्या करना है d2y by dx2 को equal to 0 put करना है d2y by dx2 किसके equal put करना है 0 तो यह कितना आ गया 3 x minus 4 b plus a upon 4 into x minus b की whole power 3 by 2 is equal to 0 जो denominator है इसको 0 से multiply रहेगे 0 बन जाएगा तो remainder उपर बचा 3 x minus 4 b plus a is equal to 0 3 x को ऐसे रखा तो यह बच गया 4 b minus a उस तरफ चला गया ठीक है x को solve करूंगा तो कितना आ गया 4 b minus a upon 3 यह आपका x point निकल गया जैसे हमने इसको equal to 0 गया तो यह आपका कहा निकल गया x point एक बचेक भी कर लेते है क्या बाकी हमारा यह point आ रहा है बिल्कुल यह यह आ रहा है ठीक है यह आपका point आ रहा है अच्छा अब देखो अब question वाले ने क्या बोला question वाले ने बोला जो point of inflection है जो आपका इस question में point of inflection आएगा ठीक है वो किस line के उपलाई करेगा वो line देख लो आप 3x plus a is equal to 4b 3x plus a is equal to 4b तो अगर आप दियान से देखो यही तो है यह देखो अगर मैं इसको ऐसे कर लो solve 3x plus a is equal to 4b यही point आ यही line बन गी तो हमने क्या देखा जैसी मैंने इसमे point of inflection कंडिशन लगाई equal to 0 वाली तो मेरे को जो मिला last में point तो मिल गया बेशक मगर मेरे को जो actual में मिला वो मेरे को line ही मिल गी और यह उन सा केस था जब मैंने y को positive लिया फिर आपको क्या करना है निचे line लिखने है similarly for y is equal to minus अब क्या equation थी वो मैं एक बार देख लेता हूँ वो equation थी आपकी minus x minus a under root x minus b इसके लिए भी we get हमें यही मिलेगा 3x plus a is equal to 4b अब exam में question आता है तो बार बार निकरना है similarly करकी आपने short देना है तो हमने क्या देखा जो इस कोश्री का point of inflection है वो इस line पर लाई कर रहा है तो therefore जो point of inflection की जब मैंने इस पर condition लगाई तो वो इसी line पर आ गया तो हम बोलेगे जो point of inflection है इस कर्व का वो इसी line पर गया कर रहा है I hope आपको यह question अच्छे से समझ आया होगा ठीक है तो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो प्लीज आमें comment section में लिखके बता सकते है इसके बाद एक और question है जो आपका प्रेड कॉलेज में आया होगा है क्योंकि जो प्रेड कॉलेज है ठीक है वह अपने एक्जाम खुद ही डालते है जम्मू इन्वेस्टी में भी आया होगा है तो यह question भी आते रहते हैं काफी important question है determine a and b a और b निकालना है ठीक है so that so that curve y is equal to curve आपको दी हुई है ax cube plus bx square has a point of inflection as a point of inflection as a point of inflection क्या inflection का point दी है इसका आपको minus one डूँ अभ आपको question में point of inflection दीया वह उगा है और यह question जम्म इन्वेस्टी में 2016 में आया हुए ऐसा question जम्म इन्वेस्टी बढारा आप पूचा करते हैं तो आपको point of inflection दीया वह है तो अब आपको क्या करना है इसका A और B निकाल है तो काफ़ी important question है I hope आप इसको भी दियान से सुनोगे तो सबसे पहले आप curve ले लो तो आप लेखुए curve क्या है Y is equal to A x cube plus B x square यह आपके पास curve है अच्छा point of inflection यह है जो point of inflection है वो curve पर ही होता है ठीक है तो since minus one two is point of inflection यह हमाली curve का क्या है point of inflection अगर यह point of inflection है तो यह curve के उपर ही लाई करेगा minus one two lie on the curve यह किस पे लाई करेगा curve के उपर ही लाई करेगा और curve पे लाई करने का मतलब क्या है यह curve को satisfy करेगा अब y में डाल तो two तो इधर two आ जाएगा x में डाल दो minus one तो minus one का क्यों minus one आता है b को as it is रखा x में डाला minus one तो minus one का square one आता है तो students आपको एक equation मिली minus a plus b is equal to two यह आपके पास एक equation आगे common sense लगई अगर आपको point of inflection दी है तो जो point of inflection है तो कहां पे होगा जिस कर्व का है उस कर्व पे तो लाई करेगा अगर यह उस कर्व पे लाई कर रहा तो इस कर्व को क्या करेगा satisfy करेगा और satisfy करने का मतलब है x की place में minus one डाल दो और y की place में two डाल दो तो यह आपके पास equation आ गई अच्छा आप निकालो d2y by dx2 2y by dx2 कितना है 6ax प्लस तू भी फिर आप निकालो triple derivative d3y by dx3 वो कितना हैगा 6a अब inflation कब क्या क्या मीनिंग है point of inflection क्या मीनिंग है कि point of inflection पे जो यह double derivative है यह 0 होगा point of inflection पे double derivative क्या होगा 0 तो दिखो हम बोलेंगे at क्या point है minus 1 2 जो d2y by dx2 यह must भी ग्या होगा 0 खेक है अब आप लेलो value d2y by dx2 six a को मैंने वैसे रखा x की place में क्या डालना minus one और plus 2b is equal to zero तो आपको इधर से क्या equation मिलगी? आपको इधर से equation मिलगी minus 6A plus 2B is equal to 0 आपके 2 common ले लिया तो क्या बजगिया? minus 3A plus B is equal to 0 तो यह आपको इधर से equation मिलगी एक equation आपको उधर से मिल रही है ठेक है? अब आप इन दोने equation को solve करो तो आपके पास एक equation है minus A plus B is equal to 0 और एक equation है minus 3A plus B sorry एक equation है आपके पास minus A plus B is equal to 2 और equation है minus A plus B is equal to 0 अब आप इन दोने को solve कर लो क्यासे solve करोगे आपने लिखना है इसको equation B दे देना है और first वाली को मैंने आ दी है आपको लिखना है on solving A and B और कुछ नहीं लिखना होता है कि मैं इसको multiply कर रहा हूं अब जैसे आपने ए निकाला इसे को अझा एक visa के डिखना डाल दो use a is equal to 1 in b equation तो आपके पास क्या जाएगा minus 3 into 1 plus b is equal to 0 तो b कितना आ रहा है 3 तो इस कोशन में जो a और b है वो आपने calculate कर लिए एक बार answer मैं मिला रहता हूँ a आपका क्या आ रहा है 1 और b आपका रहा है 3 एक मिन मैं answer मिला रहा हूँ हाँ तो answer में भी आपका यह आ रहा है आपका a 1 ना रहा है और b 3 आ रहा है तो आपको यह कोशन अच्छे से समझ आया हुआ अगर आपको कोई भी डाउट है तो प्लीस आपको comment section में लिखके बता सकते हो तो यह था आपका topic point of inflection concavity convexity इसी ताइप की questions आएंगे ज्यास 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 फंक्शन में थोड़ी सी change हो सकती है most probably यही questions आएंगे यह वह questions है जो आज रेटी जम उनिवस्टी ने अपने exam में पूशे होगे तो I hope आपको आज की lecture में अच्छे से समझ आई होगे अगर आपको समझ आ रही तो अगर आपको इस चैनल से कुछ भी फाइद होगे तो प्लीज आप अपने friends के साथ भी शेयर कीजिए ताकि बाकि सब भी math हमारी चैनल से पढ़ सकें तो I hope आप mathematics को enjoy कर रहे होगे rather than cramming के तो I hope कि आप इस lecture को जाया साथ शेयर करोगे Thank you students have a nice day कर दो